Hello students, this is a video of class first, chapter 2. Today we will discuss about our body, हमारा शरीर. What an interesting and important chapter. बच्चों, ये चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है और सिंपल भी है। इसको आप खुद से लेके समझिए, खुद के ऊपर लेके, खुद को देखकर, मिरर में देखकर तब समझने की कोशिश कीजिए और ये बहुत ही अच्छा चैप्टर है, आपको मजा आएगा। तो आइए शुरू करते हैं। Stand in front of a mirror, what do you see? शीशे के सामने खड़े होइए और आप क्या देखते हैं? You see that your body has many parts. आप क्या देखते हैं कि हमारी बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं। Can you name these parts? क्या आप इन सब पार्ट्स के नाम बता सकते हैं? तो आइए शुरू करते हैं। अब हम इन सब पार्ट्स के नाम देखेंगे। देखिए बच्चों पिक्चर में, this is head. ये क्या है हमारा हेड, जहाँ पे हमारे क्या होते हैं, हेयर्स होते हैं, black black hairs. Ear, this is nose, neck, leg, foot. Okay बच्चों, इधर आ जाइए। ये क्या है, हमारी आईज है। How many eyes do we have? Two eyes. These are fingers. Mouth, जहां से हम बोलते हैं, क्या है वो हमारा mouth. And how many ears do we have? Two ears. Okay, तो आइए आगे चलते हैं। Each part of our body has a different name. हमारे शरीर का हर एक पार्ट उसका अपना अपना अलग अलग क्या होता है, नाम होता है। Every part help us in doing work. हर एक पार्ट हमें अपने काम करने में मदद करता है। So friends, now we are familiar with our body parts. Let us find out how these parts are helpful to us. अब हम देखेंगे कि ये पार्ट्स हमारे लिए कैसे मददगार हैं, हमारी कैसे मदद करते हैं हमारे डेली के काम में। Eyes, our eyes help us to see. देखिए इस पिक्चर में ये गर्ल क्या कर रही है, पेंट कर रही है। और हमें पता है पेंट में क्या होता है, बहुत सारे कलर्स होते हैं और ये कलर्स वो किसकी मदद से देख पा रही है, अपनी आईज की मदद से। We see different colours and size of object with our eyes. हम अलग-अलग कलर्स को और चीजों के अलग-अलग साइज को किसकी मदद से देख पाते हैं, हमारी आईज की मदद से।
Eyes are very vital. Eyes क्या है? आंखें हमारी बहुत ही ज़रूरी पार्ट है। वाइटल क्या होता है? ज़रूरी। We should take special care of our eyes. इसलिए हमें अपनी आईज की बहुत ही अच्छे से केयर करनी चाहिए। Do you know all animals except man and monkey are colour blind? ये आपको पता है कि जितने भी एनिमल्स हैं, मैन और मंकी को छोड़कर सब क्या होते हैं? कलर ब्लाइंड होते हैं। जितने भी जानवर हैं वो कलर्स की पहचान नहीं कर सकते हैं, उनको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स नहीं दिखते। Ears. Our ears help us to hear. You can hear what your teacher says with your ears. हम अपने कानों से क्या करते हैं? सुनते हैं। हमारी टीचर जो भी बोलती है, अब जैसे मैं बोल रही हूँ तो आप कैसे सुन रहे हैं? अपने कानों की मदद से। We can listen to each other and also to our favourite music and songs just because we have ears. हम एक दूसरे को सुन सकते हैं। लिसन क्या होता है? सुनना। हम एक दूसरे को सुनते हैं या फिर हम अपना फेवरेट म्यूजिक सुनते हैं या गाने सुन रहे हैं, तो वो भी किसकी मदद से सुन रहे हैं? हमारे ईयर्स की मदद से। देखिए, with the help of ears we listen music. हम कानों की मदद से ही म्यूजिक सुन सकते हैं। Nose. We smell with our nose, we breathe with our nose. अपनी नोज से क्या करते हैं हम? स्मेल भी करते हैं, सांस भी लेते हैं। ओके बच्चों, घर में टेस्टी टेस्टी खाना बनता है तो आपको क्या हो जाता है? अपने रूम से ही खाने की टेस्टी टेस्टी स्मेल आने लगती है। कैसे आती है? हमारी नोज की मदद से। Nose help us to breathe, nose also help us to smell different things. नाक हमारी किसमें मदद करती है? सांस लेने में और अलग-अलग चीजों को सूंघने में। Tongue. We taste food with our tongue. Tongue also help us to speak. Okay बच्चों, इधर देखिए पिक्चर में ये क्या कर रहा है? कुछ ना कुछ खा रहा है, ठीक है। तो खाने का टेस्ट कैसे पता लगेगा? हमारे टंग से। और जो हम बोल पाते हैं वो भी किसकी मदद से बोलते हैं? हमारी टंग की मदद से। Our tongue help us to taste food, tongue also help us in speaking. Tongue हमारी खाने को टेस्ट करने में मदद करती है और बोलने में भी। जैसे कोई खाना खट्टा है, मीठा है, नमकीन है, ये कैसे पता लगेगा? हमारी टंग की मदद से।
Skin. Our body has been covered by skin. हमारी पूरी बॉडी है वो किससे कवर्ड है? स्किन से। ठीक है। We feel hot and cold by skin. हम गर्म या ठंडा किसकी मदद से कर पाते हैं? फील, स्किन की मदद से। जैसे देखिए पिक्चर में, we feel hot and cold by the skin. ठीक है। अब ये क्या है? हमारी प्रेस है, घर में प्रेस होती है, गरम प्रेस है, अगर अचानक से लग जाए तो हमें कैसा फील होता है? हॉट, गरम होता है। ठीक है बच्चों, तो ये किसकी मदद से? स्किन की मदद से। We know rough and smooth by skin. हम कोई सरफेस है, कोई भी चीज है, वो स्मूथ है, प्लेन है या खुरदरी है, ये भी कैसे पता लगता है? हमारी स्किन की मदद से। Skin gives us the sense of touch. Skin हमें टच का सेंस देती है, किसी भी चीज को टच करके कैसा फील होता है। We feel hot and cold, smooth and rough etcetera by our skin. हम अपनी स्किन की मदद से ही ये सब फील करते हैं। Do you know we have five sense organs? They are eyes, ears, nose, tongue and skin. हमारे पास फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं। कौन कौन से? Eyes, ears, nose, tongue and skin. Okay बच्चों, so this is all about chapter 2. Thank you so much.